नमस्कार, आप देख रहे हैं JBT ADHYATMA, आपके साथ मैं हूं अंकिता। सनातन धर्म में फाल्गुन माह की विजया एकादशी व्रत का विशेष महत्व है। पद्म पुराण और स्कंद पुराण के अनुसार जब भी कोई व्यक्ति दुश्मनों से घिरा हो, तब विपरीत परिस्थिति में भी विजया एकादशी का व्रत करने से जीत सुनिश्चित हो सकती है। स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर को इस व्रत का महामात्य बताया था। उन्होंने कहा था कि स्वयं भगवान राम ने लंका पर विजय प्राप्ति के लिए इस व्रत को किया था। ऐसी मान्यता है कि विजया एकादशी के दिन व्रत कथा के श्रवण मात्र से ही व्यक्ति के पाप धुल जाते हैं और शुभ कर्मों में वृद्धि होती है। 16 फरवरी 2023 को फाल्गुन माह की विजया एकादशी व्रत रखी जाएगी। आइए जानते हैं Vijaya ekadashi vrat की कथा। पौराणिक कथा के अनुसार प्राचीन काल में कई राजा महाराजा ने इस व्रत के प्रभाव से अपने शत्रुओं पर विजय प्राप्त की थी। ऐसी मान्यता है कि भगवान श्रीराम ने लंका पर आक्रमण करने से पहले अपनी पूरी सेना के साथ इस व्रत को रखा था। कथा के अनुसार श्रीराम अपनी सेना के साथ जब माता सीता को बचाने और रावण से युद्ध करने समुद्र तट पर पहुंचे तो विशाल समुद्र को देखकर चिंता में पड़ गए थे। तब सागर पार करने और रावण को परास्त करने को लेकर लक्ष्मण ने श्रीराम को वगदालभ्य मुनि से सलाह लेने के लिए कहा। उसके बाद श्रीराम वगदालभ्य मुनि के आश्रम में पहुंचे और अपनी समस्या बताई। ऋषि वगदालभ्य ने श्रीराम को सेना सहित फाल्गुन माह की विजया एकादशी व्रत करने के लिए कहा। व्रत की विधि जानकर श्रीराम ने फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी पर कलश में जल भरकर उसके ऊपर आम के पल्लव रखे। फिर भगवान विष्णु की प्रतिमा स्थापित कर पुष्प, सुपारी, तिल, पीले वस्त्र, धूप, दीप, नारियल और चंदन से उनकी विधिवत पूजा की। श्रीराम ने पूरी रात श्रीहरि का स्मरण किया और फिर अगले दिन द्वादशी तिथि पर श्रद्धा अनुसार कलश सहित ब्राह्मणों को तिल, फल, अन्न का दान किया और व्रत का पारण किया। इसके बाद ही श्रीराम ने रावण को परास्त कर अधर्म पर धर्म का परचम लहराया। ऐसी मान्यता है कि तब से ही विजया एकादशी का व्रत रखने की परंपरा शुरू हुई है। नमस्कार।